नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। जिस समय आप पॉर्न को देखते हैं उस समय आपका Subconcious Mind किस तरीके से काम करता है, ये तो आप लोगों को पता होगा कि जब भी आप किसी चीज को बड़ी गहराई से देखते हैं वो आपके मन मस्तिष्क में एक स्टोर हो जाती है, एक जगह जो है वो बना लेती है। आप देखिए कि इतिहास की कुछ घटनाएँ ऐसी हुई हैं जिनको होने के बाद आपने उनको गहराई से सोचना शुरू किया और वो आपके दिमाग के अंदर एक जगह अभी भी बनाई हुई है। आज हम लोग बात करने वाले हैं सिगमंड फ्रायड की, क्योंकि उन्होंने Subconcious Mind के बारे में इतना रहस्यमयी चीज बताई, इतनी जबरदस्त चीज बताई कि आज भी उनके सिद्धांत जो है लागू होते हैं। 6 मई अठारह सौ छप्पन को जन्मा एक व्यक्ति जो कि ऑस्ट्रिया के अंदर जन्म लेता है और वहां से उसने कई किताबों का पब्लिकेशन किया। यही नहीं, जब उसके सिद्धांत जब दुनिया के सामने आते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं मनोविश्लेषण का सिद्धांत, साइकोलॉजिकल थ्योरी, तो साइकोलॉजिकल थ्योरी जब आती है तो उन्होंने बहुत सारे सिद्धांतों को फैल कर दिया। आज हम लोग देखने वाले हैं कि आपका Subconcious Mind को अगर आप लोग कंट्रोल कर लेंगे तो आप दुनिया में वो पा सकते हैं जो कि आपने चाहा है, लेकिन इसमें आपको सेल्फ कंट्रोल की जरूरत है। तो चलिए बात करते हैं आज हम लोग कि Subconcious Mind जो है वो किस तरीके से काम करता है। सिगमंड फ्रायड ने एक सिद्धांत दिया था, मनोविश्लेषण सिद्धांत। उसके अंदर मन की तीन अवस्थाएँ बताई थी। उसमें कहा था कि आपका एक तो चेतन मन होता है, मतलब कॉन्शियस एक माइंड होता है। जब भी आप किसी चीज को देखते हैं तो आपके दिमाग के अंदर एक पिक्चर जो है स्टोर हो जाती है, लेकिन जैसे ही वो वस्तु आपके सामने से हटती है तो वो जो इमेज है वो आपके Subconcious Mind के अंदर पहुँच जाती है। कोई भी विचार हो, कोई भी वस्तु की इमेज हो, वो आपके Subconcious Mind में जाकर स्टोर हो जाती है। लेकिन उसका एक फायदा है कि जब भी आप उसे याद करना चाहते हैं तो वो आपके बिल्कुल पटल पर, यानी कि मस्तिष्क के अंदर, आपके दिमाग में जो है वो वापस से सामने आ जाती है। इसलिए कहते हैं कि अगर जो भी बात आपके Subconcious Mind के अंदर स्टोर है, आप जब भी उसको याद करना चाहें तो वापस से याद कर सकते हैं। इसीलिए जब भी आप लोग किसी भी पॉर्न मूवी को देखते हैं उस समय आप अब उसको इतना गहराई से देखते हैं कि आपके जैसे ही वो मूवी खत्म होती है तो आपके Subconcious Mind के अंदर जाकर स्टोर हो जाती है। अब जब भी आपके मन में विचार आएगा तो आपकी वो इमेज जो है वापस से क्रिएट होने लगती है। इसका मतलब यह है कि जहाँ पर आपके दिमाग के अंदर बहुत अच्छी बातें स्टोर होनी चाहिए थी वो बातें स्टोर नहीं हो पा रही हैं, और ऐसी यानी कि जिनको जरूरत नहीं, बिल्कुल गार्बेज है, कचरा है, ऐसी बातें आपके दिमाग में जाकर स्टोर हो रही हैं। इसलिए सिगमंड फ्रायड ये कहते हैं कि आप हमेशा ऐसी चीजों को देखो, ऐसी चीजों को सुनो जो कि आपके Subconcious Mind में जाकर बैठ जाए और आपको जीवन के अंदर आगे लेके जाए। जब भी हम किसी को चीज को देखते हैं तो कॉन्शियस माइंड जो है वो दस प्रतिशत काम करता है और वहाँ पर चीजों को ज्यादा लंबे समय तक स्टोर नहीं रख पाता है। जैसे आपके will power है, शॉर्ट टर्म मेमोरी जो होती है उसको कॉन्शियस माइंड के अंदर स्टोर किया जाता है। लॉजिकल थिंकिंग जो है या क्रिटिकल थिंकिंग, वो आप लोग जो है वो क्या समझते हैं, आ, क्या सोचते हैं, कॉन्शियस माइंड जो है वहाँ पर सोचने की प्रक्रिया होती है। लेकिन सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो रोल अदा करता है वो होता है Subconcious Mind. और सिगमंड फ्रायड ने यह कहा कि Subconcious Mind जो है वही आपका अहम रोल, यानी कि मेन लीड रोल जो है वो यही है। 90% यही वर्क करता है आपके बिलीव्स के अंदर। बिलीव मतलब आप चाहते हैं किसी टारगेट को हासिल करना, आप चाहते हैं कि मुझे वो चीज मिल जाए, आपको बिलीफ है, विश्वास है, लेकिन आपके Subconcious Mind ने अगर कह दिया हां तो वो मिलेगी जरूर। फिर इमोशंस, अगर आपके इमो, इमोशंस इंबैलेंस की कंडीशन में आ गए, असंतुलन की अगर स्थिति में आ चुके हैं, तो उस समय आप कितना भी कोशिश कर लीजिए, कितना भी एडिक्शन को छोड़ने की कोशिश कर लीजिए, वो नहीं छूटेगा, क्योंकि आपने अपने इमोशनली जो है वो अटैच कर लिया उसको। फिर हैबिट्स, आपकी हैबिट्स जो होती है वो हमेशा Subconcious Mind के अंदर जाकर स्टोर हो, स्टोर होती है। आप उसको तभी छोड़ पाएँगे जब आपके अंदर डिटर्मिनेशन होगी। फिर वैल्यूज होती हैं, प्रोस्पेक्टिव रिलेशंस होते हैं, प्रोटेक्टिव रिलेशंस होते हैं, लॉन्ग टर्म मेमोरी होती है, इमेजिनेशन होता है और इंट्यूशन होता है। बेसिकली जब भी आप लोग किसी पॉर्न मूवी को देखते हैं तो आप क्या करते हैं, उसके बारे में इमेजिनेशन करने लग जाते हैं कि यार ऐसा होगा वैसा होगा, और आपका Subconcious Mind वो गार्बेज से भर जाता है। इसीलिए उन्होंने आइसबर्ग की थ्योरी दी कि आइसबर्ग जितना हमको ऊपर दिखाई देता है वो केवल कॉन्शियस माइंड है, वो बहुत कम है, जबकि जो मैन लीड रोल के अंदर है वो कौन सा है, Subconcious Mind है, जहाँ पर 90% जो है वो आपके सभी बातें स्टोर रहती हैं। सिगमंड फ्रायड की एक बात बहुत अच्छी है, वो ये कहते हैं कि the conscious mind may be compared to a fountain playing. जब भी कोई फाउंटेन चलता है तो पानी देखिए ऊपर की तरफ उछलता है, लेकिन जो पानी आकर गिरेगा कहाँ पर, Subconcious Mind के अंदर, वहाँ पर काम आएगा Subconcious Mind. मतलब आपने कोई चीज देखी है, अंत में उसको एंड पर कहाँ पर जाना है, Subconcious Mind के अंदर जाकर एंटर होना है। समझ गए होंगे आप लोग कि जब भी आप किसी चीज को बहुत गहराई से देखते हैं तो आपको, अब क्या किया आपने उस समय, पॉर्न देखते वक्त आपने अपना ध्यान, दिमाग, हर जगह, हर चीज जो है वो एक जगह कंसंट्रेट कर ली। इसलिए जब भी आप पूजा करने के लिए जाते हैं, ध्यान रखिए, आप पूजा करने के लिए जा रहे हैं, किसी से मिलने के लिए जा रहे हैं, वहाँ पर आपको वो गंदी बातें जो है वो याद आएँगी। लेकिन ये बेसिकली क्या है, एक एडिक्शन है, क्योंकि वो आपके Subconcious Mind के अंदर ऑलरेडी स्टोर हो चुकी है। तो सिगमंड फ्रायड की एक किताब बहुत जबरदस्त है, साल 1900 के अंदर इस किताब ने जो है वो बड़ी धूम मचाई थी। नाम है द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स। मतलब आप जो सपनों के अंदर देखते हैं, वाकई में वो सपने जो हैं वो आपके Subconcious Mind के अंदर स्टोर है, जो कि आपने आज से कुछ दिन पहले कोई गतिविधि की होगी, वैसे ही सपने आपको आते हैं, वैसे ही इंसान सोचता है, वैसे ही सपने आपको रात को दिखाई देते हैं। और ये, ये जो किताब थी इससे बहुत फेमस हुए थे सिगमंड फ्रायड, और इसी किताब के आधार पर उन्होंने सबकॉन्शियस जो माइंड होता है इसकी एक्टिविटीज को समझाना शुरू कर दिया था। इसीलिए अगर आप अपने जीवन के अंदर सफल होना चाहते हैं तो सिगमंड फ्रायड को फॉलो कीजिए।
ध्यान रखिए, जब भी आप किसी चीज को सोचते हैं तो आपके दिमाग के अंदर दो चीजें होती है। आप लोग इस तरफ देख रहे हैं शैतान है, इस तरफ जो है वो आप लोग देख रहे हैं कि भगवान है। जब भी आप लोग किसी मूवी को देखते हैं तो ये जो शैतान है ना, शैतान वो कहता है कि नहीं यार बस एक बार और देखूंगा, इसकी बार बाद में नहीं देखूंगा। ये जो आप कह रहे हैं ना कि यार बस एक बार, ये आप नहीं बोल रहे, आपका एडिक्शन बोल रहा है, जिस आदत के अंदर आप पड़ चुके हैं। तो आपका जो शैतान है, शैतान जो है वो आपको देखने के लिए मजबूर कर रहा है, और जो ईश्वर है, भगवान है, उसकी जो आवाज है उसको दबा दे रहा है, मन नहीं, इसको आगे नहीं बढ़ने दे रहा है। शैतान चाहता है कि ये आगे जो है वो नहीं बढ़े, ठीक है। अब सिगमंड फ्रायड एक बहुत जबरदस्त बात कहते हैं, इसको अपने जीवन में उतार लीजिए, कभी भी आपकी हार नहीं होगी, आपकी कमजोरियों से ही आपकी ताकत आएगी। अगर आपको लगता है कि वाकई में आपको इतना ज्यादा एडिक्शन हो चुका है, आप जो है बहुत लो फील करते हैं, कॉन्फिडेंस नहीं है, तो आपकी जो कमजोरी है उसको ताकत बनाइए। क्यों? क्योंकि आपने जिस चीज को बहुत कंसंट्रेशन के साथ में देखा है, बहुत फोकस होकर देखा है, इसी फोकस को अब आपको पॉजिटिव एनर्जी की तरफ लगाना है। क्योंकि जो एडिक्शन है वो पॉजिटिव भी तो हो सकता है। वो पॉजिटिव एडिक्शन जो है वो आपको अपने जीवन में आगे लग, निकलने के लिए लगाना है। आपको लगाना है उस एडिक्शन को। आप चाहे किताब पढ़िए, बहुत जबरदस्त किताब पढ़िए, वो एडिक्शन है किताब पढ़ने का। आप एग्जाम की तैयारी कीजिए, आप बिजनेस को ग्रो कीजिए, लेकिन उसके लिए क्या चाहिए? एडिक्शन चाहिए। तो पॉजिटिव वे के अंदर उस कमजोरी को जो है वो कन्वर्ट करना है और आप लोग जो है वो आगे निकल जाएंगे। इसीलिए मैं आप लोगों के लिए 75 डेज का हार्ड चैलेंज लेके आ रहा हूं। 75 डेज में मैं ये पूरी कोशिश करूंगा, अगर आपने 75 टेक्निक्स अगर इस्तेमाल कर ली, रिसर्च पेपर के बेस पर होगी, 5 जनवरी से ये चैलेंज जो है वो शुरू होने जा रहा है। आप इसमें जरूर एनरोल करें और सभी एज ग्रुप्स के लिए है 75 डेज का हार्ड चैलेंज, जिसमें आप कैसे अवॉइड कर सकते हैं पॉर्न एडिक्शन को, कैसे वो आपके जीवन से बाहर निकल सकता है। बहुत सारे लोग आप लोगों ने देखे होंगे कि नहीं ये कोई बुरी चीज नहीं है, ऐसा नहीं है। देखिए, अति जो होती है वो हर चीज की बुरी होती है, अति हर चीज की बुरी होती है, इसलिए हम लोग इसको एडिक्शन नाम दे रहे हैं। आप लोगों को कूपन कोड यूज करना है चैलेंज, जिससे आप लोगों को डिस्काउंटेड प्राइस के अंदर ये कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। ये केवल कल तक ही अवेलेबल है, ध्यान रखना, 30 दिसंबर तक, 30 दिसंबर तक इस प्राइस में है, उससे पहले ले लीजिए, आपको जो है डिस्काउंटेड प्राइस में मिलेगा। 5 जनवरी से चैलेंज जो है वो शुरू होने जा रहा है। अगर आप लोग इस चैलेंज को एक्सेप्ट करते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और ये जरूर बताइएगा कि क्या ये जो पहल की गई है, ये जो इनिशिएटिव है वो सही तो है क्या? बताइए कितने लोगों को जो है इससे लाभ मिलने वाला है। जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, दीपक इंदौरा ऑफिशियल, यहां पर ज्वाइन हो जाइए। यहां पर लेक्चर की pdf और डिटेल्स जो है वो आप लोगों को शेयर की जाएंगी। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।